किसी ने क्या खूब कहा है गिरा दे जितना पानी है तेरे पास है बादल यह प्यास किसी की लेने से बुझेगी तो बरसने से नहीं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम प्रेम प्रिकास पांडे है आज अपने चनल पर एक नई वहतेईन प्यानता एक कहानी लेकर कर आया हूँ दोस्तों आज की कहानी से हम जानेंगे कि एक जगह पर विद्या या ग्यान लेने वाले विद्यार्थियों में कुछ विद्यार्थी तेज क्यों हो जाते हैं और कुछ विद्यार्थी कमजूर क्यों रहते हैं तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए और सुनते हैं आज की कहानी जिसका सीर्षक है ग्यान या विद्या की प्यास एक गुरू के दोसिस थे एक पढ़ाई में बहुत तेज और विद्वान था और दूसरा फिसड़ी पहले सिसकी हर जगा प्रसंसा और सम्माल होता था जबकि दूसरे सिसकी लोग वो पेच्छा करते थे और एक दिन रोश में दूसरा सिस गुरू जी से चाकर बोला गुरू जी मैं उससे पहले से आपस बिद्ध्या धन कर रहा हूँ फिर भी आपने मुझे उससे अधिक सिच्छा दी गुरू जी थोड़ी देर मौन रहने के बाद बोले पहले तुम एक कहानी शुआ एक यात्री कहीं जा रहा था रास्ते में उसे प्यास लगी थोड़ी दूर पर उसे एक कुआ विला कुएं पर बाल्टी तो थी लेकि रस्सी नहीं थी इसलिए वहाँ आगे बाढ़ गया थोड़ी देर बाद एक दूसरा यात्री उस कुएं के पास आया कुएं पर रस्सी न देखकर उसने इधर देखा पास में ही बड़ी बड़ी घास उग रही थी उसने घास उखाड़कर रस्सी बाटना प्रारम कर दिया थोड़ी देर में एक लंबी रस्सी तयार हो गई जिसकी सहायता से उसने कुएं से पाने निकाला और अपनी प्यास गुरुजी ने उससे पूछा अब तुम मुझे यह बताओ कि प्यास किस यात्री को ज़्यादा लगी थी सिस्स ने तुरंट उत्तर दिया कि दूसरे यात्री को गुरु जी फिर बोले प्यास दूसरे यात्री को ज़्यादा लगी थी यह हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि उसने प्यास बुझाने के लिए परिस्रम किया उसी प्रकार तुम्हारे सहपाथी में ज्ञान की प्यास है जिसे बुझाने के लिए वह कठिन परिस्टरम करता है जब कि तुम ऐसा नहीं करते हो इस प्रकार सिस्ट को अपनी प्रस्म का उत्तर मिल गया था अपसे वह भी कठिन परिस्टरम में चुट गया दोस्तों यह छोटी सी कहानी हमें सिखाते हैं कि अगर जिस चीज की चाहत आपको ज़्यादा होगी तो आप ज़्यादा परिस्टरम करें उस चीज को पाने के लिए जीवन में इसलिए वह लोग आगे चले जाते हैं जिनकी चाहत या प्यास जादा होती है तो जादा मेहत करते हैं इसलिए हमें अपने लच्छ को पाने की जिद या चाहत ही हमें सबसे आगे लिजाएगी जिद और चाहत या प्यास को बनाए रखने के लिए प्रद्दिन सुबा साढ़े पांच बजे एक नई कहान नई उमाव से करे दिन की सुरुवात तब तक के लिए सोटों से मिले प्यार और बड़ों से मिले आसिरवात और भगवान के साहरे के साथ यही कहूंगा काम तो सभी करते हैं पर काम करो कुछ ऐसा की उताहर बन जाए यह चोटी सी हिस्टोरी आपको अच्छे लगी लाइक कीजिए सेर कीजिए अपने स्मित्रों में भी और कमेंट ज़रू करिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नई बहतरी इन प्रैनादाय कहानिया आपको परतेक पर मिलती रहें इसके लिए प्रेस बेल आइकन